अस्सलाम वालेकुम dear students, how are you today? You will be fine, I hope so. आज हम पढ़ने लगे हैं chapter no. 7, जिसका नेम है Thermochemistry. या आपके पास Thermochemistry का जो चैप्टर है ये स्मार्ट सिलेबस के एतबार से हम पढ़ेंगे और स्मार्ट सिलेबस में हमारे पास शुरुआत के अंदर सिर्फ कुछ डेफिनेशंस हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको इस चैप्टर के बारे में थोड़ी सी नाव हाउ दे देता हूँ कि ये किस तरह का चैप्टर है और किस तरह की चीज़ें आपने इसके अंदर पढ़नी है। तो इसको सबसे पहले हम देखते हैं। हम यहाँ पर ये देखने लगे हैं कि दो अल्फाज मिलकर आप बना रहे हैं Thermochemistry को। तो पहला जो वर्ड हमारे पास है that is thermo. Thermo का मतलब हम आम ज़ुबान में यहाँ पर हीट लेंगे और chemistry का मतलब तो वही पुराना मतलब ही है, यानी आसान लफ्ज़ में बात करें तो chemical reaction. मैं ज़रा कोशिश कर रहा हूँ कि इस चैप्टर के एतबार से ही आपको बता रहा हूँ। तो Thermochemistry, chemistry, chemistry means chemical reaction. हाँ जी, तो आपने ये वाली बात नोट करनी है कि हमारे पास एक chemical reaction होने वाला है। उस chemical reaction के दौरान हीट की मिकदार जज्ब भी हो सकती है, यानी एब्जॉर्ब भी, और निकल भी सकती है, इवॉल्व भी। अगर हम यही सब कुछ पढ़ें किसी भी chemical reaction के दौरान खारिज या जज्ब होने वाली हरारत को, तो हम बोलेंगे that study is called Thermochemistry. It means that the amount of heat absorbed or evolved during a chemical reaction, and when this heat is studied, the branch of chemistry is thermochemistry. बहुत आसान सी बात की है, मुश्किल बात ही नहीं की कोई, ठीक है जी। आहिस्ता आहिस्ता जाकर हम इसके बारे में मज़ीद बातें भी समझेंगे। अब होता यह है कि जाहिर सी बात है chemical reaction में कुछ रिएक्टेंट्स होंगे और वो रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स बनाएंगे। अब क्या होगा, अब जैसे मैंने कहा दो बातें हो सकती हैं कि हीट अब्जॉर्ब भी हो सकती है, हीट इवॉल्व भी होती है। मैं आपको आंसर दे रहा हूं कि ऐसा क्यों होता है। इसकी रीज़न सिर्फ इतनी सी है कि दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, ठीक है, उनमें अगर वो अलग-अलग हैं एक दूसरे से तो जाहिर सी बात है उनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ भी अलग-अलग हैं। हम इसमें से उनकी हीट या एनर्जी की प्रॉपर्टीज़ का अगर तज़किरा करें तो दो चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ की एनर्जी दूसरे से ज़्यादा और पहले की कम होगी। इसका मतलब यह है कि हमेशा एनर्जी का एक डिफरेंस हो सकता है to different kind of things. इसकी रीज़न भी काफ़ी सारी हैं, मैं फ़िलहाल यहाँ रेलेवेंटली बात करने लगा हूँ वो ये कि देखो भी रिएक्टेंट्स में भी कुछ बॉन्ड्स होते हैं और प्रोडक्ट्स में भी कुछ बॉन्ड्स होते हैं। अगर बॉन्ड्स को हम मान लें कि बॉन्ड्स क्या हैं तो कहेंगे the force which is responsible of bonding या which is responsible for retain the two things together. दो चीज़ों को करीब रखने वाली, दो एटम्स को करीब रखने वाली चीज़ें भी हो सकती हैं। मतलब आप सोचें ना कि एटम, मतलब अगर दो इंसान हैं वो आपस के अंदर मिलकर रहते हैं, इसका मतलब है उनके अंदर उनसियत है, दे हैव लव। तो लव क्या है? बॉन्डिंग है। इसी तरीके से अगर आपने एक कागज़ को दीवार पर चिपका दिया है तो इसका मतलब यह है कि दीवार और कागज़ के दरमियान बॉन्डिंग है। तो जहां अगर दो लोग आपस में बातें करें और कुछ ही देर बाद वो उठ जाएं, यानी उन दोनों में किसी किस्म की बातों के दरमियान कोई बॉन्डिंग पैदा नहीं हो रही, एक को जो चीज़ पसंद है दूसरे को पसंद नहीं है। यानी अगर आप बात करें ड्रामे की, एक सुनाता है भाई एक ड्रामा था वो बहुत अच्छी उसकी स्टोरी थी, ये था वो था, और दूसरा वाला उसके ऊपर बिल्कुल ध्यान नहीं देता और कहता है ओके भाई ठीक है भाई अल्लाह हाफिज़। इसका मतलब ये है कि दोनों के दरमियान बॉन्डिंग नहीं है। और अगर यही बातें आपस में कुछ यूँ चलने लगे कि एक कहे कि भाई मुझे तो आ, ये फ़लाँ ड्रामा बड़ा पसंद है या मूवी पसंद है, तो दूसरा कहे कि मुझे भी वही मूवी पसंद है, देखा उस मूवी में ये था, इस मूवी में ये था, और बातें लंबी होती चली जाएंगी और काफ़ी देर तक चलती रहेंगी, साथ कुछ खाना पीना भी रहेगा। ये क्या है? That is bonding. तो बॉन्डिंग का तज़किरा सिर्फ और सिर्फ एटम्स के दरमियान ही नहीं है, बल्कि हर शय के दरमियान बॉन्डिंग हो सकती है, which is responsible for retaining, रखना, retaining the two things together, whether it is atom और द ह्यूमन बीइंग्स। अब बात यहाँ पर चलते हैं अगली बात को। तो जो बॉन्ड्स होते हैं वो क्या हुई जी? फोर्स, एक ताकत, ठीक है ना, आप बोल लें एनर्जी। अब अगर रिएक्टेंट की एनर्जी कम है और प्रोडक्ट की एनर्जी ज़्यादा है तो क्या होगा? देखें मैंने ये कहा है कि दोनों की एनर्जी डिफरेंट होगी क्योंकि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। तो जाहिर सी बात है अगर आप मान रहे हो कि रिएक्टेंट्स की जो एनर्जी है या उनकी बॉन्ड्स में जो ताकत है वो कम है और प्रोडक्ट्स में मोर है, ज़्यादा है, तो ऐसे कैसे मुमकिन है कि रिएक्टेंट्स खुद ब खुद प्रोडक्ट में तब्दील हो जाएं? ऐसा तो हो ही नहीं सकता। रिएक्टेंट की एनर्जी कम है, अगर उन्हें प्रोडक्ट का रूप धारना है तो उनको एनर्जी भी ज़्यादा करनी होगी, तो इसके लिए एनर्जी लगेगी जो आप प्रोवाइड करेंगे, ताकि जैसे रिएक्शन है हो नहीं रहा, आपसे गर्म कर रहे हैं, क्यों गर्म कर रहे हैं? एनर्जी दरकार है ना प्रोडक्ट बनाने के लिए, तो यही एनर्जी वो एब्जॉर्ब करेंगे, तब रिएक्शन चलेगा और प्रोडक्ट्स बनेंगे। ये था सिंपल सा रिलेशनशिप। इसी तरह से अगर, अगर इसी को आप उलट कर लो, उलट कैसे करोगे? उलट ऐसे करो तो सोचो अब के बार उलट वो ये कि रिएक्टेंट्स की एनर्जी क्या है ज़्यादा और प्रोडक्ट्स की एनर्जी क्या है लेस।
अगर रिएक्टेंट प्रोडक्ट में चेंज हो जाए तो उनको एनर्जी कम करनी पड़ेगी, यानी उनको एनर्जी खारिज करनी पड़ेगी। हम सम टाइम प्लस हीट भी लिख देते हैं, यानी रिएक्टेंट्स ने जब हीट निकाली तो वो तब्दील हुए किस में, प्रोडक्ट्स में। देखा आपने, बड़ी आसान सी रिलेशनशिप थी। यानी आपने सीख लिया कि अगर बॉन्ड्स डिफरेंट हैं, उनकी एनर्जी डिफरेंट है, तो एक किस्म के बॉन्ड्स अगर दूसरे किस्म के बॉन्ड्स में चेंज होंगे तो दोनों पॉसिबिलिटी है कि एनर्जी एब्जॉर्ब भी हो और या फिर एनर्जी इवॉल्व भी हो। मेरा ख्याल से आपको ये बात समझ में आ गई है। तो ये थी दो बातें कि हीट निकलती है या फिर अब्जॉर्ब होती है। ये ज़रूरी नहीं है कि लाजमी ऐसा हो, ठीक है ना। कभी ऐसा भी हो सकता है कि दोनों रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट की एनर्जी सेम हो, बट ये बहुत ही कम होगा, ठीक है ना। मतलब कुछ रिएक्टेंट हैं, एक है समझ लीजिए, कई प्रोडक्ट हैं, उन सब की एनर्जी जमा करके रिएक्टेंट की एनर्जी के बराबर बन जाती है। यानी आपकी पहली बात गलत नहीं है, मतलब आप समझो कि भाई अब तो सर कह रहे थे ये दोनों के दोनों बॉन्ड्स की एनर्जी डिफरेंट होती हैं, तो आप क्या नहीं है, नहीं, हाँ बराबर इस तरीके से हैं कि रिएक्टेंट सपोज कीजिए एक है, प्रोडक्ट तीन है, उन तीनों की एनर्जी अब अलग अलग होगी रिएक्टेंट से, लेकिन तीनों की एनर्जी जमा कर ली जाए तो हाँ रिएक्टेंट की एनर्जी के बराबर बन सकती है। अगर ऐसा हुआ तो फिर एनर्जी ना तो एब्जॉर्ब होगी और ना ही इवॉल्व होगी। बहरहाल ये एक ही मतलब एक एक्सेप्शनल केस है, बहुत कम वकूफ़ पजीर होता है। अब चलते हैं अगली बात की तरफ। भाई हमने अब तक क्या सीखा है? हमने सीखा है कि हीट निकलती है और एब्जॉर्ब होती है। इसकी स्टडी को हम करते हैं Thermochemistry में, जो कि ब्रांच है chemistry की। और ये हीट क्यों खारिज होती है, इसका जवाब मैंने आपको यहाँ पर दिया है। अब चलते हैं मज़ीद आगे। जैसे मैंने कहा कि हम स्मार्ट सिलेबस के थ्रू पढ़ेंगे, क्योंकि कोविड नाइन्टीन डेज में हमारे लिए सिलेबस को कम कर दिया गया है। तो ये जहाँ से शुरू होता है वो स्पेशल टर्म्स हैं। वो टर्म्स कौन कौन सी हैं? बेसिकली पांच टर्म्स हैं। कुछ क्लासेस ने ऐसा था जब वो ऑफलाइन पढ़ रहे थे तो उन्होंने इसको पढ़ लिया था और कुछ लोगों का रहता था, तो इसलिए मैं चैप्टर को शुरू से ही स्टार्ट कर रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो बहरहाल अब चलते हैं अगली बात की तरफ, और वो है टर्म्स। टर्म्स बोल लें, डेफिनेशंस बोल लें, एग्जाम में हमारे पास यकीनन वो डेफिनेशंस बनकर आएंगी। ये डेफिनेशंस कुल हमारे पास फाइव हैं। जो पहली डेफिनेशन है वो कौन सी है? ये स्पेलिंग याद कर लीजिएगा, D E F I N I T I O N, N A T I O N नहीं बोलीजिएगा। तो ये आपके पास नंबर वन, नंबर वन है जी सिस्टम। इसके साथ एक और तारीफ जुड़ी हुई है, दैट इज कॉल्ड सराउंडिंग।
और जो आखिरी तारीफ है आपके पास या इस तरह से मिलती जुलती है, दैट इज बाउंड्री। ये तीनों एक दूसरे के साथ मौजूद होती हैं या कह लीजिए इकट्ठी डिफाइन की जा सकती हैं, इसलिए मैंने उनको पहले लिख दिया है। इसके अलावा हमारे पास दो और डेफिनेशन भी हैं जो कि स्टेट और स्टेट फंक्शन के बारे में, यानी स्टेट ऑफ सिस्टम और दूसरी स्टेट फंक्शन ऑफ सिस्टम। बहरहाल ये हम अभी डिस्कस करेंगे, बहुत आसान आसान सी टर्म्स हैं, कोई मुश्किल नहीं है, कोशिश कीजिएगा अभी के अभी याद कर लें। लो भाई, सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं सिस्टम को कि सिस्टम क्या है। सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। वो कैसे भाई, जो चीज़ हम पढ़ रहे हैं, फॉर एग्जांपल हम कह रहे हैं जी हम वाइट बोर्ड की वजह से पढ़ रहे हैं, वाइट बोर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब है कि वाइट बोर्ड एक सिस्टम है क्योंकि आप इसके बारे में बातें कर रहे हैं। और अगर हम कहते हैं कि हम chemistry पढ़ रहे हैं तो chemistry भी क्या है, एक सिस्टम है। अगर हम बोलते हैं कि एक एटम है, देखो इर्द गिर्द नज़र आ रहा है, उसके अंदर आप चले गए, न्यूक्लियस पे जाकर बैठ गए और फिर आपने देखा कि इलेक्ट्रॉन हरकत कर रहे हैं चारों तरफ, ठीक है। तो बात यह है कि एटम अभी आपने देखा नहीं है, बट आप उसके लिए आर्ग्यू कर रहे हैं, आप उसके लिए बातें कर रहे हैं, मैं न्यूक्लियस पर बैठा, तो इसका मतलब यह है कि आप दलील भी दे रहे हो, आर्ग्यूमेंट्स भी कर रहे हो जिस टॉपिक के लिए, वो भी आपका सिस्टम है। तो अब तक हमने क्या सीखा, हमने कहा कि सिस्टम वो होता है जिसके बारे में आप क्या करते हो, बातें करते हो, जिसको आप पढ़ते हो, जिसको आपने फॉर एग्जांपल एक बीकर है जिसमें रिएक्शन हो रहा है, वो बीकर को उठाया हुआ है, आप नज़र आ रहा है, वो भी आपके पास एक सिस्टम है। तो आप क्या बात समझ रहे हैं कि हमारे पास सिस्टम वो है जो इमेजिनरी भी है और हो सकता है वो इमेजिनरी हो और वो रियल भी हो, लेकिन हमारी जो बुक में ज़्यादातर एग्जाम्पल है वो रियल सिस्टम्स की हैं जिसमें एक बीकर होगा या टेस्ट ट्यूब और उसमें हम रिएक्टेंट डालेंगे और वो रिएक्टेंट तब्दील हो जाएंगे प्रोडक्ट्स के अंदर, ठीक है जी। तो ये सिस्टम को सिंपल सा हमने डिफाइन करना है। कैसे? System is a part of universe, system is a part of universe which is under study, या यूं कह लें the part of the universe which is under study is called system. ये बात समझ में आ गई है। और इसी तरीके से the rest of the universe, यानी यूनिवर्स का वो हिस्सा जो सिस्टम के अलावा है, which is not under consideration, which we are not going to study, is called surrounding.
सिस्टम जो पढ़ रहे हैं, सराउंडिंग जो नहीं पढ़ रहे, सिस्टम जो रिएक्शन हो रहा है, सराउंडिंग जो इर्द गिर्द है, हमें क्या पता क्या हो रहा है। तो बात यह है कि ये सिस्टम और सराउंडिंग के बारे में था। तीसरी चीज़ वो है बाउंड्री। अब बाउंड्री भी कुछ ऐसे ही है, वो इमेजिनरी भी हो सकती है और आपके पास कैसी वो हो भी सकती है रियल। देखो सपोज कीजिए मैं आपसे कहूँ कि ये वाला जो हिस्सा है ना हवा का जो दरमियान में आ गया है, उसको स्टडी कर रहा हूँ मैं, तो जहाँ जहाँ मेरी फिंगर्स या हाथ मूव कर रहे हैं, आपको नज़र नहीं आ रहा वहाँ उधर क्या है, लेकिन वो हमारी बाउंड्री है, क्योंकि इसके अंदर जो स्टडी कर रहे हो that is system, और इससे जो बाहर है उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, और वो कहलाती है क्या, सराउंडिंग। और सिस्टम और सराउंडिंग को अलग करने वाली जो शय है दैट इज कॉल्ड बाउंड्री। अब फॉर एग्जांपल हम बात कहते हैं कि एक बीकर है, उसके अंदर रिएक्शन हो रहा है, तो रिएक्शन जो हो रहा है, जो रिएक्टेंट है, जो प्रोडक्ट है, जो उनके मोल हैं, जो उनके मॉलिक्यूल हैं, जो हम पढ़ रहे हैं, वो हमारे पास सिस्टम और जो बाहर का इलाका है बीकर की दीवारों समेत, वो आपके पास क्या है, वो सराउंडिंग है। समटाइम बीकर की दीवारों को आप रियल में बाउंड्री तसव्वुर कर सकते हो, ठीक है। तो बहरहाल यानी बाउंड्री उस वक्त हमें समझनी पड़ती है जब हम किसी चीज़ के बारे में देख रहे हो कि देखो फॉर एग्जांपल हम हीट के बारे में तज़किरा कर रहे हैं, तो हीट बाउंड्री से एक्सचेंज हुई सिस्टम से सराउंडिंग की तरफ, तो बाउंड्री की बाज़ औक़ात इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है, तो हम बाउंड्री के बारे में बात करने लगते हैं। लेकिन बेसिक जो सेंस रहेगी हमेशा वो आप सिस्टम और सराउंडिंग को ही देखेंगे, बाउंड्री बस कभी-कभी आप ज़रूरत पड़ सकती है, हमारी किताब में इसका कोई तज़किरा इतना नहीं है, बस आप तारीफ़ कर सकते हैं। A real or imaginary line which separate the system from the surrounding is called boundary। यानी सिस्टम को सराउंडिंग से अलग करने वाली चीज़ क्या कहला रही है, सिस्टम को सराउंडिंग से अलग करने वाली चीज़ क्या कहला रही है, बाउंड्री। तो ये था हमारे पास तीन तारीफें। अब आते हैं अपनी फोर्थ डेफिनेशन पर। भाई फोर्थ डेफिनेशन कौन सी है, स्टेट। भाई देखो नाम से शो हो रहा है स्टेट, स्टेट का मतलब क्या, हालत, हालत या फिर कंडीशन। हाँ जी, तो कंडीशन सपोज कीजिए हम मान लेते हैं कि आपके पास एक चाय की प्याली है, आप उसे कहते हो या किसी को कहते हो या मैं आपको कहता हूँ कि देखो भाई ये चाय की प्याली का टेम्परेचर कैसा है, हाथ लगा कर देखो। आप लगा कर देखा, आपने कहा ये तो गर्म है। अच्छा, कुछ देर हम पढ़ते रहे, उसके बाद मैंने दोबारा कहा कि भाई अब लगा के देखो, तो आपने कहा ठंडी है पहले की निस्बत। इसका मतलब ये है कि पहले उसका टेम्परेचर ज़्यादा था, अब उसका टेम्परेचर कम है। तो एक ही चीज़ के बारे में आपने दो हालतें बता दी हैं कि वो कभी कोल्ड थी या कभी हॉट थी, अब वो कोल्ड हो गई है, या उलट भी। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप मुझे क्या बता रहे हैं, condition of the tea cup. वो टी कप चूंकि हम एग्जामिन कर रहे हैं, हमारी स्टडी के अंदर आ रहा है, तो हम इसे बोलेंगे सिस्टम।
ठीक है ना। तो हमारे सिस्टम की कुछ कंडीशंस होती हैं जो with the passage of time change होती रहती हैं। तो यही बात हम कह रहे हैं कि अगर पहले कोई चीज़ ज़्यादा गर्म थी, जैसे कि हमने माना कि हमारे पास ये एक चलो छोटा सा हम कप बना लेते हैं, ये पहले क्या था, गर्म था, तो इसका टी वन टेम्परेचर वन था, यानी फर्स्ट टेम्परेचर या first condition of a temperature. और कुछ देर के बाद जब वक्त गुजर गया तो फिर क्या हो गया जी, टी टू। अगर मैं आपसे कहता हूं कि भाई क्या कंडीशन हमेशा एक जैसी रहती है, तो आप कहेंगे यकीनन नहीं सर, कंडीशन तो चेंज होती रहती है, हर लम्हे में तब्दील हो रही है, मतलब गर्म से ठंडे की तरफ जा रही है तो हर लम्हा यकीनन पहले की निस्बत तब्दील होगा। तो फिर हम किसी शय की कंडीशन को देख कर या समझ कर उसको आगे जाके प्रोसीड करना हमारे लिए मुश्किल होता है, क्योंकि कंडीशन तो हर बार चेंज हो रही है। अगर आपने मिसाल के तौर पर कभी अपने सेवन क्लास का एग्ज़ाम दिया था, उसके अंदर साइंस में आपके पास नंबर आए थे, मार्क्स, अब वो क्या मार्क्स सही हैं? अब गलत हैं, यकीनन गलत हैं। क्यों? क्योंकि अब आपकी साइंस का लेवल बढ़ गया है, तो वो उस वक्त के लिहाज से कंडीशन ठीक थी, लेकिन अब you are very good in science, ठीक है, it means that your condition of present is very different from the older one. तो यही बात आपको बात समझनी है कि कंडीशन को हम नहीं समझ सकते जब तक कि अगर हम कंडीशन को कुछ एक नई चीज़ में तब्दील ना कर लें, that is change in condition. मैं कंडीशन जो है ना यहाँ पे ले रहा हूँ टेम्परेचर, इसलिए डेल टी लिखा है, इस जगह पे डेल वी भी लिख सकते थे, डेल पी भी लिख सकते थे। तो आप लिखेंगे T two minus T one. तो चेंज इन टेम्परेचर या चेंज इन कंडीशन अगर पता लग जाए तो मुझे आपसे बार बार ये सवाल करने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी कि अब क्या टेम्परेचर है, क्योंकि मुझे पता लग जाता है कि फॉर एग्जांपल हर फाइव सेकेंड के बाद टेम्परेचर इतना कम हो जाएगा इस गर्म प्याली का, तो मैं खुद बता सकता हूँ कि आधे घंटे बाद उसका टेम्परेचर क्या होगा, ठीक है। वैसे इसका आंसर है रूम टेम्परेचर, क्योंकि चीज़ देखो कभी अम्मी कहती हैं जल्दी आ जाओ शरबत पी लो गर्म हो जाएगा, जल्दी आ जाओ चाय पी लो ठंडी हो जाएगी। ये क्या मतलब है? इसका मतलब यही है कि असल में रूम टेम्परेचर ही फाइनल टेम्परेचर होता है, लेकिन क्या होता है वो आहिस्ता आहिस्ता तब्दील होता है। ठंडी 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 बर्फ़ होती है, बर्फ़ आपने शरबत में डाली हुई है, शरबत ठंडा रहेगा जब तक बर्फ़ नहीं पिघल जाएगी। जब बर्फ़ पिघल जाएगी तो पिघलने के बाद फिर उसका टेम्परेचर आहिस्ता आहिस्ता वही हो जाएगा जो इर्द गिर्द का है। इसलिए ठंडा गर्म हो जाता है और कोई चीज़ गर्म ज़्यादा हीट वाली वो हमेशा ठंडी हो जाती है, क्योंकि heat always flows from hotter body to colder body. चाय से निकलकर हीट बाहर चली जाती है और शरबत में हीट दाखिल हो जाती है, तो दैट्स वाई दोनों का टेम्परेचर बिल आखिर रूम टेम्परेचर होता है। बट रूम टेम्परेचर आने से पहले पहले भी आप काफ़ी हद तक कुछ ना कुछ स्टडी कर सकते हैं। तो बेटा ये आपके पास मैंने समझाया आपको स्टेट ऑफ द सिस्टम के बारे में। अब एक नई चीज़ आती है, वो क्या?
वो ये है कि स्टेट फंक्शन क्या है। स्टेट फंक्शन एक मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी है, एक बड़ी प्रॉपर्टी, एक, एक समझ लीजिए, इसको समझकर हम काफ़ी चीज़ें समझ सकते हैं, लेकिन इसको आपने डिफाइन करते हुए हमारी बुक ने कोई इतना ज़्यादा अच्छा तरीके से इसको बताया नहीं है, बट मैं एक तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ, आपको समझ में आ जाएगी। मिसाल के तौर पर आप यही ले लीजिए टेम्परेचर टी वन टी टू, या फिर आप ले लीजिए वॉल्यूम वी वन वी टू। अब हम मालूम करते हैं, सपोज कीजिए कि हमारे पास एक ये क्या है, एक सिलेंडर है, इसके अंदर लगा हुआ है पिस्टन, ठीक है, और अंदर भरी हुई है गैस। मैं कहता हूं इसकी जो initial condition of the volume है दैट इज वी वन। अब हम आगे बात करते हैं, अगली बात क्या है, अगली बात यह है कि हम जिक्र कर लेते हैं कुछ यूं कि आपके पास यही चीज कुछ देर के बाद कुछ ऐसे हो गई, यानी पहले की निस्बत पिस्टन क्या आ गया नीचे और वॉल्यूम जाहिर सी बात है कम हो गया। पहले वॉल्यूम ज़्यादा था, अब वॉल्यूम आपके पास वी टू हो गया। अब मैं आपसे पता करता हूं कि मुझे बताया जाए कि आपके पास जो वॉल्यूम है कम हो गया है, कैसे? इसका आप यकीनन कुछ आंसर करेंगे। आपका आंसर हो सकता है ये हो कि आप ये कहें कि सर हो सकता है कि पहले के मुकाबले में आपने प्रेशर डबल कर दिया हो या बढ़ा दिया हो, प्रेशर के बढ़ाने से वॉल्यूम कम हो जाता है। एक और शख्स आता है, नहीं सर ऐसा भी तो हो सकता है कि पहले सिस्टम क्या हो, गर्म हो, आपने उसकी हरारत निकाल दी तो अंदर जो काइनेटिक एनर्जी है वो कम हो गई, आपने इसे फ्रिज में रख दिया होगा तो काइनेटिक एनर्जी कम हो गई, मॉलिक्यूल करीब करीब आ गए। अब कोई एग्जैक्टली नहीं बता सकता कि भाई प्रेशर की तब्दीली की वजह से ऐसा हुआ है या काइनेटिक एनर्जी की तब्दीली की वजह से ऐसा हुआ है, जब हमें ये पता ना चल रहा हो। लेकिन ये पता है कि पहले वॉल्यूम क्या था, ज़्यादा, अब वॉल्यूम क्या है, कम। तो हम ये पता कर सकते हैं कि V2 minus V1 is equal to del V, कि डेल वी चेंज तो आया है वॉल्यूम में और ये डिपेंड कर रहा है on the final and initial condition पर, लेकिन ये डिपेंड नहीं कर रहा इसके ऊपर, उस तरीके के ऊपर, उस पाथ के ऊपर, उस वे पर जिस तरीके से ये तब्दीली लाई गई है। यानी अगर एक ऐसी चीज़ हो या ऐसा आपके पास फंक्शन हो जो कुछ आपको समझा सकता हो which only depends upon the initial and final condition of the system but not upon the path or a way which is used to bring about that change. It is called state function. यानी स्टेट फंक्शन डिपेंड नहीं करता उस तरीके पर जिसके ज़रिए से तब्दीली लाई गई है। इसकी मिसाल आप यही वॉल्यूम से ही ले सकते हैं। तो बेटा ये आपके पास एक और तारीफ हो गई, that is a state function. तो आपने देखा system, surrounding, boundary, state of a system and state function, ये पांच आपके पास बेसिक सी टर्मिनोलॉजी है, बहुत आसान सी है, इसका इस्तेमाल हम करते रहेंगे, इसलिए आगे चलकर इसका फ़ायदा होगा। अभी फ़िलहाल बिल्कुल बेसिक सा चैप्टर पढ़ाया गया है और फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल्स में इंशाल्लाह आपको और बेहतर बात समझ में आ जाएगी। तो अब तक के लिए फिर अल्लाह हाफिज़, खुश रहें।